pension धारकों के लिए फिर से बड़ी खुशखबरी जारी हो चुकी है। काफ़ी लंबे समय से pension धारक pension को लेकर इंतजार कर रहे थे कि उनकी pension kab aaegi, लेकिन अब वह इंतजार समाप्त हो चुका है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि 15 जुलाई 2020 से सरकार द्वारा pension ट्रांसफ़र की जाएगी। छः महीने से रुकी pension का सभी pension इंतजार कर रहे हैं। छः महीने से pension को ट्रांसफ़र नहीं किया गया है। आपको बता दें कि यह pension पाँच सौ रुपये बढ़ाकर लाभार्थी के बैंक खाते में आने वाली है। और साथ साथ दोस्तों, सबसे बड़ी खुशखबरी ये है कि जो छः महीने की pension सरकार द्वारा रोकी गई है वह एक साथ बैंक खाते में आने वाली है। लेकिन pension आने से पहले pension धारकों को दस्तावेज जमा करने होंगे, तभी उनकी pension बैंक खाते में ट्रांसफ़र हो पाएगी। कौन से दस्तावेज जमा करने हैं उसके बारे में संपूर्ण जानकारी हम आपको देने वाले हैं। साथ ही साथ यह एक साथ pension किन किन लाभार्थियों के बैंक खाते में आएगी उसके बारे में भी हम आपको तमाम जानकारी यहाँ पर देने वाले हैं। अगर pension धारक यह दस्तावेज जमा नहीं करते हैं तो उनकी pension को रोक दिया जाएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको यहाँ पर संपूर्ण जानकारी दे देते हैं। आपसे निवेदन है कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वृद्धावस्था pension, divyang pension, vidhva pension धारक अपनी pension को लेकर इंतजार कर रहे हैं। यानी कि यहाँ पर चाहे कोई भी pension धारक हो, चाहे वह बुजुर्ग pension धारक हो, दिव्यांग हो, विकलांग हो या फिर विधवा महिलाएं हों, सभी अपनी pension का इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि करीब छः महीने की pension सरकार द्वारा रोकी गई है। लेकिन आपको बता दें कि अब सरकार द्वारा इन सभी का जो इंतजार है वह समाप्त हो चुका है, क्योंकि सरकार द्वारा रोकी गई छः महीने की pension को 15 जुलाई से, दोस्तों 15 जुलाई 2022 को ट्रांसफ़र की जा सकती है और यह pension सरकार द्वारा दोस्तों जनवरी 2022 में ट्रांसफ़र हुई थी। यानी कि इससे पहले जो pension ट्रांसफ़र की गई थी pension धारकों की, वह जनवरी में आई थी, जो कि तीन हज़ार रुपये तिमाही सरकार द्वारा ट्रांसफ़र की गई थी।
लेकिन अब की बार भी जो pension आने वाली है वह लाभार्थी के बैंक खाते में बढ़कर ट्रांसफ़र की जाएगी। लेकिन यह pension जो ट्रांसफ़र की जाएगी यह सभी लाभार्थियों को नहीं दी जाएगी, क्योंकि दोस्तों pension में कई नियम भी लागू किए गए हैं और कई नियमों में बदलाव भी किया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून की जो pension है अब तक सरकार द्वारा ट्रांसफ़र नहीं की गई है। लेकिन बताया जा रहा है कि इन पाँच महीनों के साथ जो pension जुलाई की है वह भी ट्रांसफ़र की जाएगी, यानी कि जुलाई तक का pension सरकार द्वारा ट्रांसफ़र की जाएगी। दोस्तों pension धारकों के बैंक खाते में यह ट्रांसफ़र होने जा रही है, लेकिन जो रुकी हुई pension को प्राप्त करना चाहते हैं उन सभी लाभार्थियों को कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज जमा करने होंगे। दस्तावेजों के साथ दोस्तों आपको कुछ कार्य भी करने होंगे जो हम आपको बताएंगे। हालांकि काफ़ी व्यक्तियों ने यह कार्य कर लिया है और जिन व्यक्तियों ने यह कार्य किया है वह दोबारा से नहीं करेंगे, यह बात आपको ध्यान में रखनी होगी। चलिए जान लेते हैं कि आपको क्या करना होगा। उसके बाद आपको बताते हैं कि कौन से दस्तावेज आपको जमा करने होंगे। तो सरकार द्वारा शुरू की गई समाज कल्याण विभाग की तरफ से pension में जिन pension धारकों ने केवाईसी नहीं कराई है वह pension की केवाईसी जरूर करा लीजिएगा। यह सबसे बड़ी अपडेट है जो सरकार द्वारा बताया गया है कि जो भी pension धारक अपनी pension की केवाईसी करेंगे उनकी ही pension ट्रांसफ़र की जाएगी और जो pension धारक केवाईसी नहीं करेंगे उनकी pension को रोक दिया जाएगा। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि आपको कौन से दस्तावेज अब जमा करने होंगे। प्रदेश सरकार द्वारा pension में बम्पर बढ़ोतरी भी की गई है, जिसके चलते लाभार्थी के बैंक अकाउंट में मोटी रकम आने वाली है। दोस्तों कई राज्य सरकारों द्वारा pension में बढ़ोतरी भी की गई है, चाहे वह राज्य उत्तराखंड हो, दिल्ली हो, राजस्थान हो या फिर उत्तर प्रदेश हो, कई बड़े राज्यों में बढ़ोतरी की गई है। pension धारकों को यहाँ पर बड़ी सौगात दी गई है। लेकिन वहीं pension योजना में भी नए नियम लागू किए गए हैं।
जिसके अंतर्गत सभी pension धारकों को सबसे पहले यहाँ पर अपने pension की केवाईसी करानी होगी और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर कुछ कार्य भी कराने होंगे, जिसके बारे में हम आपको यहाँ पर बता देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, बताया गया है जो भी pension धारक अपने बैंक खाते की केवाईसी को नहीं कराएगा उनको भी pension नहीं दी जाएगी। यानी कि pension धारक को ई केवाईसी कराने के साथ साथ अपने बैंक खाते में, अपने बैंक में आधार कार्ड और पैन कार्ड की फोटोकॉपी भी जमा करनी होगी, तभी बैंक खाते में पैसे आ पाएंगे और दोस्तों उनकी केवाईसी भी कंप्लीट हो पाएगी। बैंक खाते की केवाईसी भी कराना अनिवार्य है, इसके बिना pension ट्रांसफ़र नहीं की जाएगी। तो दोस्तों अगर pension को लेकर आपका कोई भी सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आप सभी के सवालों का जवाब दिया जाएगा। आपसे छोटा सा निवेदन करेंगे कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दोस्तों Yojana online 4u channel के माध्यम से आपको किसी भी प्रकार का भ्रमित नहीं किया जाएगा, सही समय पर सही सटीक जानकारी आपको प्रोवाइड होती रहेगी। तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। आप चाहते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको फिर से नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।